यूजेनिक्स में क्योंकि हम केवल hair transplant करते हैं, हम हर समय कोशिश करते हैं कि कुछ नया हम लाएं ताकि पेशेंट के जो रिज़ल्ट्स हैं, उनकी जो सेटिस्फैक्शन लेवल है और technique इम्प्रूव हो। इसी वजह से हमारी जो hair transplant के रिज़ल्ट्स हैं और टेक्नोलॉजी है वो काफ़ी चेंज हो जाती है हर छः महीने साल भर बाद। इसके लिए हम रेगुलर कॉन्फ्रेंसेस अटेंड करते हैं, नेशनल और इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंसेस। जो भी रिसेंट अपडेट्स होते हैं, जो नए इंस्ट्रूमेंट्स आते हैं, उनको हम अपने clinic में लेके आते हैं और अगर हमारी technique में थोड़ा सा भी इम्प्रूवमेंट होता है तो हम उसको अपने सिस्टम में इनकॉर्पोरेट करते हैं। रिसेंटली हमने एक सर्जिकल माइक्रोस्कोप का यूसेज स्टार्ट किया है। सर्जिकल माइक्रोस्कोप एक ऐसा माइक्रोस्कोप है जिसको सर्जन यूज़ करता है surgery करते वक्त। माइक्रो सर्जरीज में यूज़ होता है वो, जैसे कि आई surgery, ईएनटी surgery या फिर ब्रेन surgery. ऐसी सर्जरीज में एक माइक्रोस्कोप आपको मैग्नीफाइड व्यू दिखाता है और उसी ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप के थ्रू आप surgery कर सकते हैं। तो इसका यूसेज अभी तक hair transplant में नहीं होता था। Hair transplant में हम surgery करते वक्त लूप्स का इस्तेमाल करते थे और जो माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल होता था hair transplantation में वो अलग से होता था। जो ग्राफ्ट्स निकलते थे उनको हम माइक्रोस्कोप में अलग से देखते थे। बट अब हमने दोनों चीज़ों को कंबाइन कर दिया है। हम hair transplant में ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप लेके आए हैं जिससे सर्जन surgery करते वक्त देख सकता है ग्राफ्ट को और पेशेंट के scalp को डायरेक्टली अंडर डायरेक्ट विजन। इससे हम एज्यूम करते हैं कि हमारी एक्यूरेसी बढ़ेगी क्योंकि हम ज़्यादा मैग्नीफाइड, ज़्यादा क्लियर व्यू देख पा रहे हैं एंड होपफुली इससे हमारी जो सर्जिकल technique है, रिजल्ट्स हैं और ओवरऑल पेशेंट का जो बेनिफिट है वो बढ़ेगा। तो ये एक नई चीज़ हमने करी है। तो जो लेटेस्ट तरक्की अभी हो रही है hair transplant के फील्ड में वो है इंस्ट्रूमेंटेशन में। बेहतर क्वालिटी के पंचेज आ रहे हैं, बेहतर क्वालिटी के माइक्रोस्कोप्स, ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप्स आ रहे हैं और साथ में हमारे कुछ कुछ नई मेडिसिन्स की भी खोज जारी है, स्टेम सेल सेल थेरेपी में खोज जारी है जिसमें कि हम कोशिश कर रहे हैं कि बॉल्डनेस को हम बिना transplant के कैसे रिवर्स करें। स्टेम सेल से वो शायद पॉसिबल हो पाए, उसके लिए भी रिसर्च जारी है। जो हमारी direct hair transplant DHT technique है जिससे हम transplant करते हैं, उसमें हम नए नए इंस्ट्रूमेंट्स को इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं ताकि वो और ईजिली और फास्ट तरीके से हो पाए और जिससे कि आपका जो ग्राफ्ट को निकाल के लगाने का टाइम है वो और कम हो जाए, ग्राफ्ट को निकलने की एक्यूरेसी बढ़े और ग्राफ्ट एक पूरे नॉन ट्रोमेटिक वे से बाल वापस बॉल्ड एरिया में प्लांट किया जा सके। इसके लिए हम नए इम्प्लांटर्स लेके आ रहे हैं जिससे कि ग्राफ्ट ज़्यादा अच्छी डेंसिटी के साथ बिना ट्रोमेटिक वे के, बिना स्किन को ट्रॉमा किए इम्प्लांट हो पाए। और साथ में हम मैग्नीफिकेशन इंस्ट्रूमेंट्स पर भी रिसर्च कर रहे हैं और बेहतर मैग्नीफिकेशन इंस्ट्रूमेंट्स क्या हो सकते हैं। जैसे कि हमने अभी बताया ऑपरेटिंग माइक्रोस्कोप, ये एक ऐसी चीज़ है जो हमने अपने DHT में इनकॉर्पोरेट की है, जिससे हम एक्सपेक्ट करते हैं कि रिजल्ट्स बेहतर आएंगे।